Don't fall into the trap. यहाँ पे Trap का दो मीनिंग है। फर्स्ट आपका हो गया कि एक्सेसिव रीडिंग करना। बहुत टॉपर्स का आपने सुना होगा कि ancient, medieval, art and culture छोड़ के नहीं जाना है, उसका वेटेज एग्जाम में बढ़ते जा रहा है। आप 2022 का पेपर देखोगे तो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, उस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे आगे। और जो सेकंड Trap है वो कम्प्लीटली सब्जेक्ट को छोड़ के जाना है। So what should you do, what should you suppose to do considering the amount of time left in your hand. Hello everyone, in this video I talk about ancient history, medieval history and art and culture. और आप जो बचे हुए दिन हैं, ऑलमोस्ट आपके पास 50 दिन बचे हुए हैं, उसमें किस तरह से इसको प्लान किया जाए ताकि जो दोनों एक्सट्रीम है ना उनसे बचा जा सके। ना तो पूरा आप छोड़ के ही जाओ और ना ही पूरा टाइम आप सिर्फ इसको दो, क्योंकि ancient, medieval and art and culture को आप एज अ ग्रुप देखोगे तो यहाँ आप कोई भी अप्रोच अपनाओगे तो हिट और मिस ही रहेगा। या तो इसके क्वेश्चन आप कर पाओगे या तो नहीं कर पाओगे। That is why इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आपको टाइम बाउंड मैनर में पढ़ना है। In this video I discuss the following topic. सबसे पहले इंपॉर्टेंस क्या है। सेकंड पॉइंट is हम प्री के ट्रेंड को एनालाइज करेंगे, कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे पिछले साल, उसके सोर्सेज क्या क्या हैं और आपको क्या फोकस करना है। 2023 का पेपर दे रहे हो तो कौन से ऐसे Topics हैं जो प्रायोरिटी एरियाज में रहेंगे, इसके साथ ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट क्या थ्रेट पोज करता है, क्या अपॉर्चुनिटी पोज करता है, उसकी बात करेंगे। थर्ड is क्या रिसोर्सेज आप यूज़ करो, and I give you the bare minimum resource. उससे ना ज़्यादा पढ़ना है ना उससे कम पढ़ना है, सिर्फ उसी को आपको पढ़ के जाना है। The fourth one is how to study in a time bound manner. Fifth point is when to study, कब पढ़ें हम, अभी पढ़ें, कुछ दिन के बाद पढ़ें या फिर एग्जाम के लास्ट में पढ़ें, because ये सब्जेक्ट ऐसा है इसमें बहुत चीज़ें रटने को हैं, तो एक कन्फ्यूजन रहता है कि आइडियल टाइम क्या होना चाहिए। And the sixth one is final word of caution. Now सबसे पहले हम पेपर के ट्रेंड को एनालाइज करते हैं, उससे कुछ पिक्चर क्लियर होगा कि आपको कितना डीप जाना है। तो यहाँ पे मैंने 2015 से लेके 2022 तक पेपर को देखा है। 2015 में हिस्ट्री से 16 क्वेश्चन आए थे, 2016 में 17 क्वेश्चंस, 2017 में 14 क्वेश्चन, 2018 में 21 क्वेश्चन, 2019 में 15 क्वेश्चन, 2021 20 क्वेश्चन एंड 2022 16 क्वेश्चन। तो अगर हम ऑन एवरेज देखें लास्ट के 7 ईयर को, तब आपको 16 टू 17 क्वेश्चन ऑन एवरेज देखने को मिलेंगे। इसको माइक्रो ब्रेकडाउन करें in different section, like ancient में कितने पूछे गए, मिडिवल में कितने पूछे गए और आर्ट एंड कल्चर में कितने पूछे गए। तो 2017 को आप देखो, Ancient में 2 आए थे, मिडिवल में 1 एंड आर्ट एंड कल्चर में 4। उसी तरह 2018 में 3 ancient, 1 medieval and 4 art and culture. आप पूरे ट्रेंड को यहाँ पे देख सकते हो। ये लास्ट का जो 3 ईयर था यहाँ पे थोड़ा वेटेज बढ़ गया था। 2022 में आप देखो, यहाँ पे देख सकते हो Ancient में 6 आया है, मिडिवल में 3 पूछा गया था, आर्ट एंड कल्चर में 3 एंड Modern History में 4 क्वेश्चन, टोटल 16 क्वेश्चन था। सो ऑन एवरेज इंपॉर्टेंस की बात करोगे तब सबसे इंपॉर्टेंट आपका Ancient हो जाता है, उसके बाद आर्ट एंड कल्चर हो जाता है और लास्ट में आपका मिडिवल हो जाता है। ये आपकी प्रायोरिटी रहती है। जब भी आप पढ़ोगे सबसे ज़्यादा फोकस आपको Ancient, आर्ट एंड कल्चर को देना है, उसके बाद मिडिवल हिस्ट्री को देना है। 2022 के पेपर का ट्रेंड देखें तो you can see here, मैं इस pdf को अपने Telegram CHANNEL पे डाल दूंगा और आपको मेरे Telegram CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना।
ये क्वेश्चन सेट ए से लिया गया है। यहाँ पे हम ट्रेंड्स देखेंगे और सोर्सेज देखेंगे। सो दैट जब मैं आगे आपको सोर्सेज बताऊंगा तो आपको एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि इस पर्टिकुलर सोर्स से पढ़ के एटलीस्ट हमारा एवरेज तैयार हो जाएगा। सो, पहला क्वेश्चन देखो, कौटिल्य अर्थशास्त्र के ऊपर क्वेश्चन आया था। इसकी डिफिकल्टी काफ़ी टफ थी और ये आपको रेगुलर रिसोर्सेज में नहीं मिलता। इसके बाद अशोकन एडिक्ट्स के बारे में पूछा था, ये क्वेश्चन मीडियम था, ये आपको तमिलनाडु बोर्ड की जो हिस्ट्री बुक आती है क्लास इलेवेंथ की उसमें मिल जाता। इसके साथ ये ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी मिल जाता, साथ में ये ल्यूसेंट में भी मिल जाता आपको। इसके बाद किंग और डायनेस्टी को मैच करने के लिए क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया है, ये भी काफ़ी टफ क्वेश्चन था। यहाँ पे ऑप्शन अगर पेयर में ना दिया होता तो आराम से आप इसको ल्यूसेंट से कर लेते, बट चूंकि ऑप्शन पेयर में दिया था तो आपको सब पता होना चाहिए था कौन सा पेयर सही है कौन सा पेयर गलत है। दैट इज़ वाई इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट नहीं कर पाते, यहाँ पे आपका मिस्टेक हो ही जाता। इसके बाद संगम लिटरेचर का क्वेश्चन आया था, वो तमिलनाडु बोर्ड की बुक में मिल जाता आपको, मीडियम डिफिकल्टी लेवल था और इस क्वेश्चन को आप एलिमिनेशन सॉल्व कर सकते थे। एक जो क्वेश्चन आया था वो योग वशिष्ठ के बारे में था कि योग वशिष्ठ को निजामुद्दीन पानीपति ने किसके रेन में पर्शियन में ट्रांसलेट किया था। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ। तो किसके रेन में पर्शियन में ट्रांसलेट किया था? अकबर, हुमायूं, शाहजहां और औरंगजेब। इस क्वेश्चन में अगर आपको बेसिक नॉलेज है मुगल एम्परर्स के बारे में तो कुछ ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल औरंगजेब की बात करें तो औरंगजेब के टाइम पे you know कि मुगल पीरियड अपने डिक्लाइन पे था और औरंगजेब इतना पैट्रोनेज नहीं करते थे आर्ट एंड कल्चर को लेके, तो गोइंग बाय डैट लॉजिक आपका औरंगजेब नहीं होता। दो एम्परर थे जो आर्ट एंड कल्चर को बहुत पैट्रोनाइज करते थे, एक अकबर था और दूसरा शाहजहाँ। तब यहाँ पे आप एलिमिनेशन लगाते भी और आपको गेस करना होता तो आप ए या सी में से एक गेस करते। और मैं यही बोलता हूँ, इसी को कहते हैं थ्रू लॉजिक पेपर को सॉल्व करना। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जहाँ पे आप अपनी पेरिफेरल नॉलेज को लगा के भी आंसर तक पहुँच सकते हो। तो ये योग वशिष्ठ वाला क्वेश्चन हो गया। इसके बाद टीचिंग ऑफ रामानुजा पे क्वेश्चन आया था। इस क्वेश्चन को करंट अफेयर से रिलेट करके पूछा गया था। ये था स्टैटिक क्वेश्चन बट करंट से रिलेट किया था। ये आपको नितिन सिंघानिया मिल जाता, ये मीडियम डिफिकल्टी लेवल का था। सोमनाथ टेम्पल का क्वेश्चन आया था, ये भी करंट अफेयर से रिलेट करके पूछा था। ये भी नितिन सिंघानिया में पार्शली कवर था। यहाँ पे तीन स्टेटमेंट था, उसमें से एक स्टेटमेंट आपको नितिन सिंघानिया मिल जाता। नाउ ये मॉडर्न का था, काफ़ी ईजी था, स्पेक्ट्रम मिलता। इसके बाद ये फनम के बारे में पूछा था, ये काफ़ी टफ क्वेश्चन था, ये नितिन सिंघानिया मिल जाता और ल्यूसेंट में भी आपको मिल जाता। ये गदर पार्टी का फ्रीडम फाइटर काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। क्रिप्स मिशन ईजी क्वेश्चन था। जैन टेक्स्ट के बारे में पूछा था, बहुत टफ था और किसी भी आपको रेगुलर रिसोर्स में नहीं मिलता। उपेंद्र सिंह में कवर किया गया था, बट उपेंद्र सिंह जो है वो ऑप्शनल के स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, ना कि जीएस वाले। तो मान लीजिए आपको जैन टेक्स्ट का आंसर उपेंद्र सिंह में मिलता है तो ऐसा मत करना कि उपेंद्र सिंह पढ़ने बैठ जाना। इसके बाद जैन, बुद्ध और वैष्णव स्कॉलर्स के बारे में पूछा था, ये भी काफ़ी टफ था और रेगुलर रिसोर्स में आपको नहीं मिलता। मंगोल इन्वेजन के बारे में क्वेश्चन था, ये medium to tough difficulty level का था, ये आपको तमिलनाडु बुक में मिल जाता, प्लस ये आपको सतीश चंद्रा मिल जाता क्लास इलेवेंथ की। यहाँ पे आप पी वाई क्यू एनालाइज किए होते तो दो ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाता। लेट मी शो यू, जो आपका पहला स्टेटमेंट था, the first Mongol invasion of India happened during the reign of Jalaluddin Khilji. ये स्टेटमेंट आपका गलत है क्योंकि चंगेज़ खान सबसे पहली बार 1221 एडी में इल्तुतमिश के टाइम पे इंडिया आया था। तो ये आपका पहला गलत हो जाता, दैट मीन्स आपका ए जाता, आपका सी जाता।
बी या डी में से कोई करेक्ट आंसर होता और ये पी वाई क्यू में आपको मिल जाता। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा जा चुका है मंगोल पे, उसको आप एनालाइज करते तो पहला स्टेटमेंट काफ़ी ईजी था। कीवर्ड बेस्ड क्वेश्चन आया था, कुल्हा दरान क्या होता है, तो ये भी आपको रेगुलर रिसोर्स में नहीं मिलता। इसके बाद factories of Dutch English Portuguese, ये स्पेक्ट्रम मिल जाता और ये इजी क्वेश्चन था, इजी या मीडियम डिपेंडिंग अपॉन कि आपको चीज़ें कितनी याद हैं। तो ये एनालिसिस था दो हज़ार बारह पेपर में, कौन से क्वेश्चन टफ थे, किन रिसोर्सेज से पूछा गया था और कुछ ऑब्जर्वेशन एंड कमेंट। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट एरिया हैं, कुछ फोकस्ड एरिया हैं, प्रायोरिटी एरिया हैं, जिनको आपको पढ़ना है if you are studying ancient, medieval and art and culture. पहले आप इनको करोगे, उसके बाद टाइम बचेगा तो कुछ और करना। एंड I don't think कि इसके बाद आपके पास टाइम बचेगा भी। तो ये छः सात Topics हैं एंड मेक श्योर करना कि आप सिर्फ इनको पढ़ के जाना। मान लीजिए आपने पहले पढ़ भी रखा है तो इन Topics को सबसे ज़्यादा रिवाइज करना। सबसे पहले आपका इंडियन आर्किटेक्चर है, आर्ट एंड कल्चर की बात करें तो। Second one is Buddhism and Jainism, बहुत क्वेश्चन आता है इससे और बहुत क्वेश्चन डीप आने लगा है। मैंने बोला था कि मैं आपको इसका नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा और डोंट वरी, मैं इसका नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा। एक्चुअली ऑफिशियल वर्कलोड इतना ज़्यादा है कि टाइम का बहुत कंस्ट्रेंट है, बट डोंट वरी, मैं इसका नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा। थर्ड थिंग इज टर्मिनोलॉजीज, चाहे Ancient की हो चाहे मिडिवल की हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ लेना। एडमिनिस्ट्रेटिव हो गया, पोर्ट्स हो गया, कॉइन्स हो गया, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्थ वन इज क्रोनोलॉजीज, और क्रोनोलॉजीज में आप post Mauryan post Gupta period जो है ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग की जो क्रोनोलॉजी है वो जनरली याद रहती है, बट पोस्ट मौर्यन थोड़ा टफ हो जाता है क्योंकि बहुत से रूलर्स आते हैं वहाँ पे। इसके साथ जो रीजनल पावर्स हैं उनकी भी आप क्रोनोलॉजी याद कर लेना, कौन सा किंग है, उसका पीरियड क्या है, उसकी डायनेस्टी कौन सी है, उसकी डायनेस्टी का कैपिटल क्या था, ये सारी चीज़ें आप देख लेना। इसके बाद फिफ्थ आपका है संगम लिटरेचर, संगम एज और भक्ति मूवमेंट। सिक्स्थ आपका है विजयनगर एम्पायर। लास्ट के तीन चार सालों में देखोगे तो UPSC का फोकस है विजयनगर एम्पायर पे, दैट इज़ वाई इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। मिडिवल की बात करें तो दो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एक दिल्ली सल्तनत हो गया और दूसरा मुगल पीरियड हो गया। तो ये आठ Topics हैं from art and culture, ancient and medieval, जिनको आप पढ़ लेना अगर आप कुछ भी करके नहीं जा रहे हो तो। देखो क्या है ना कि आपके हाथ में अभी बहुत कम टाइम है, ऐसा नहीं है कि आपके पास तीन चार महीना बाकी है, गिनती से आपके पास पचास दिन चालीस दिन है। तो इस पीरियड में आपका एक एक सेकंड बहुत कैलकुलेटिव है। डैट इज़ वाई आप कुछ भी पढ़ो तो ये आपको देख के पढ़ना होगा कि एग्जाम में उसका कितना फ़ायदा होगा। इन तीनों सब्जेक्ट की प्रिपरेशन को लेके कुछ थ्रेट्स हैं। द फर्स्ट वन इज़ कि बहुत ही पुअर कॉस्ट बेनिफिट रेशियो है। आपको नहीं पता होता कि आप चार बुक पढ़ के जाओगे तो एक भी क्वेश्चन सॉल्व होगा कि नहीं होगा, and this is the reason कि बहुत लोग छोड़ के जाते हैं। Second is question getting tougher day by day, और जो क्वेश्चंस हैं वो स्टैंडर्ड रिसोर्सेज से भी पूछे नहीं जा रहे हैं। तो इसीलिए कभी-कभी लगता है कि हम इसको टाइम तो दे दें बट इसका कुछ आउटपुट ना मिले तो वो टाइम भी वेस्ट है। इसके जगह पे कम से कम हम कुछ और पढ़ लेंगे तो हो सकता है कि हमारा दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा सॉल्व हो जाए। द फोर्थ इज़ बहुत क्रैमिंग करनी पड़ती है and it's a fact. History ऐसा सब्जेक्ट है कि आपको चीज़ें याद करनी होंगी। आप हिस्ट्री को समझ सकते हो बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको याद करनी ही पड़ेंगी। फॉर एग्जांपल टर्मिनोलॉजीज हो गया, डेफिनेशंस हो गया, बुद्धिज़्म जैनिज़्म के टॉपिक में कोई साइंस नहीं लगेगी। सिंपल सी जो चीज़ें लिखी गई हैं, जो जैन टेक्स्ट हैं, जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं, आपको याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो फिर वहाँ पे कुछ आप लॉजिक नहीं लगा सकते हो कि इसका आंसर ये होगा।
बट अगर आप इसको करके जाते हो तो कुछ अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगा। पहला यह है कि बेसिक रीडिंग करके आप लो हैंगिंग फ्रूट जो है, जो ईजी क्वेश्चन है उनको सॉल्व कर सकते हो। हर क्वेश्चन ऐसा नहीं कि बहुत टफ आएगा, हो सकता है 2022 में टफ दिया है बट 2023 में कुछ ईजी क्वेश्चन आए, क्योंकि पहले ईजी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। 19, 20, 21 में बहुत से क्वेश्चन ऐसे थे जो बहुत ईजी थे और आप एक बार सिर्फ ग्लांस थ्रू कर लेते ना बेसिक रिसोर्सेज को, उन क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते। दूसरा यह है कि आप दो तीन क्वेश्चन भी एक्स्ट्रा कर लेते हो तो आपको एक एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा बाकियों पे। और इसका एग्जाम्पल आप लास्ट ईयर देख सकते हो, 2022 में सिर्फ चार क्वेश्चन थे जो मॉडर्न से आए थे। इसके अलावा जो बारह क्वेश्चन थे वो आर्ट एंड कल्चर, Ancient और मिडिवल से आए थे। नो डाउट जो मॉडर्न के क्वेश्चन थे वो बहुत ईजी थे, बट आप ancient, medieval, art and culture बिल्कुल छोड़ के जाते तो आप डायरेक्टली बारह क्वेश्चन वहाँ पे लीव कर देते, मतलब आपके पास सॉल्व करने के लिए सिर्फ एटी एट ही क्वेश्चन होते। और यही रीज़न है कि मैं एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि Ancient, मिडिवल और आर्ट एंड कल्चर को पूरी तरह छोड़ के नहीं जाना है। एक बेसिक मिनिमम रीडिंग ले लेनी है, आपको तीन चार दिन दे देने हैं, उसमें जितना आपका हो सके वो आपको प्लस में ही ले जाएगा। नाउ रिसोर्सेज की बात करें तो आपके पास बहुत से रिसोर्सेज हैं। क्लास इलेवेंथ की ये एन सी ई आर टी है, ये Ancient History हो गया, आर एस शर्मा, ये मिडिवल इंडिया हो गया, सतीश चंद्रा, ये क्लास इलेवेंथ की फाइन आर्ट्स है, ये नितिन सिंघानिया हो गया, ये क्लास इलेवेंथ की तमिलनाडु बोर्ड की बुक है और ये आपका ल्यूसेंट हो गया। इसमें आपको बहुत ही मिनिमम चीज़ें पढ़नी है, जो पिन पॉइंटेड चीज़ें हैं जहाँ से आपको क्वेश्चन बन सकते हैं, सिर्फ उनको पढ़ना है। देखो Ancient मिडिवल में आई वोंट सजेस्ट कि आप ये दोनों बुक पढ़ो। नो डाउट कि ये बुक बहुत अच्छी है, बट इस वक्त आप ये बुक नहीं पढ़ पाओगे क्योंकि ये बहुत बल्कि बुक है, बहुत थिक बुक है और आपको उसको टाइम देना पड़ेगा पढ़ने के लिए। आपने पहले इसको पढ़ रखी है, then it's well and good, आप इसी को रिवाइज करो। बट अगर आपने इसको नहीं पढ़ा है then go for class eleven Tamil Nadu history book. इस बुक में आपको Ancient मिल जाएगा प्लस मिडिवल मिल जाएगा। बहुत ही क्रोनोलॉजिकली यहाँ पे चीज़ों को प्रेजेंट किया गया है। एक बार आप पूरे बुक की रीडिंग ले लोगे तब भी आपको स्टोरी क्लियर हो जाएगा, from IVC to Harshavardhana, from Rajput to death of Aurangzeb. तो आपको Ancient मिडिवल के लिए इसको रेफर करनी है। देखो आर्ट एंड कल्चर में अगर आपने फाइन आर्ट्स की बुक पढ़ी है इसको आप पढ़ लेना, बट अगर आपने इसको नहीं पढ़ी है तो इसको आप छोड़ दो, इसके जगह पर नितिन सिंघानिया का चैप्टर वन पढ़ लेना। चैप्टर वन इंडियन आर्किटेक्चर है और आर्ट एंड कल्चर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वही है। तो आपके पास दो रिसोर्सेज हो गया, एक नितिन सिंघानिया का चैप्टर वन और दूसरी आपकी तमिलनाडु बोर्ड की बुक। इन दोनों को पढ़ने के बाद एक और बुक है जो आपको रेफर करनी है for revision purpose, and that is Lucent. क्योंकि जैसे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं Ancient और मिडिवल में बहुत ही फैक्चुअल होते हैं और उन फैक्चुअल क्वेश्चंस को आप ल्यूसेंट से बहुत ईजिली टारगेट कर सकते हो। Now let me show you कि आपको पढ़ना कैसे है। देखो Ancient History हो गया और आर्ट एंड कल्चर, इसको आप साइड बाय साइड पढ़ोगे, साथ में पढ़ोगे। फॉर एग्जाम्पल आप Ancient में आईवीसी पढ़ रहे हो तो उसके साथ साथ आप कल्चरल एस्पेक्ट ऑफ आईवीसी पढ़ोगे। Ancient और आर्ट एंड कल्चर को ख़त्म करने के बाद आप मिडिवल हिस्ट्री पे जाओगे। मिडिवल हिस्ट्री में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, एक दिल्ली सल्तनत हो गया, दूसरा मुगल हो गया। यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है, इनका एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप पढ़ना है, इकोनॉमिकल कंडीशन कैसी थी, सोशल कंडीशन कैसी थी, इसके बाद क्रोनोलॉजी पढ़ना है, इसके बाद टर्मिनोलॉजीज पढ़ना है और इसके बाद आर्ट एंड कल्चर। ये सारे एस्पेक्ट आपको कवर करने हैं दिल्ली सल्तनत के और मुगल पीरियड के। और फाइनली इसको पढ़ने के बाद एक बेसिक रीडिंग लेने के बाद आप रिवाइज करोगे ल्यूसेंट से, प्लस जो आप शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर किए रहोगे मार्जिन पे, इनको रिवाइज करोगे। Let me show you some pages of my book कि मैं कैसे अप्रोच करता था। ये देखो आपको तमिलनाडु के बुक का इंडेक्स है, ये स्टार्टिंग आपका Ancient है, इसके बाद ये मिडिवल है, और ये पूरा चैप्टर जो है ना वो क्रोनोलॉजी वाइज सेट है। तो आप चैप्टर पढ़ते जाओगे, एक बेसिक आइडिया आपको होते जाएगा, स्टोरी क्लियर होते जाएगी। और जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हो कोशिश करो कि उसको आप शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कर लो, या तो यहाँ पे आप हेडिंग में लिख सकते हो या तो आप अंडरलाइन कर सकते हो। तब फाइनली जब आपको रिवाइज़ करना होगा तो आपको क्लियर होगा कि क्या चीज़ें आपको पढ़नी है और क्या चीज़ें आपको छोड़नी है। इससे लास्ट में रिवीजन जो होता है ना बहुत फास्ट हो जाता है। Let me show you my Lucent book. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ल्यूसेंट में जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, खासकर जैसे आप मान लो यहाँ पे कीवर्ड है वो इंपॉर्टेंट हो गया, ये आईवीसी साइट है, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें मिली गई हैं वो इंपॉर्टेंट हो गया। तो आपको भी इस तरह से चीज़ों का अप्रोच करना है। खासकर ल्यूसेंट में जो टेबल्स बने गए हैं ना उनको आप देख लेना। जैसे यहाँ पे आप देखो कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के जो हेड है उनको क्या कहा जाता था। तो ऐसे सारे क्वेश्चन UPSC जनरली पूछता रहता है। इसके बाद एक डाउट ये आता है कि कब पढ़ा जाए, अभी पढ़ा जाए या फिर लास्ट में पढ़ा जाए। क्योंकि ये चीज़ें याद करने वाली हैं तो बहुत लोग ये सोचते हैं कि इसको लास्ट में जाके पढ़ेंगे तब चीज़ें फ्रेश रहेंगी और एग्जाम में जाके आप आराम से रिकलेक्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप मुझसे पूछो तो मेरा ओपिनियन यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है। I would say कि अगर आपको पढ़ना है art and culture ancient medieval तो इसको अभी पढ़ो। अगर आप इसको अभी नहीं पढ़ोगे तो ट्रस्ट में बाद में आप इसको पढ़ ही नहीं पाओगे, क्योंकि जिस रीज़न की वजह से आप इसको बाद में पढ़ना चाहते हो, फॉर एग्जांपल चीज़ें फैक्चुअल हैं, आपको क्रैम करना पड़ेगा, तो यही बात लास्ट में हिंड्रेंस पैदा करता है। लास्ट में आप बुक उठाए रहोगे, आपके दिमाग में लगेगा कि मैं ये पढ़ तो रहा हूँ बट क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा मुझे पता नहीं। उस वक्त आप फुल फोकस होकर इसको पढ़ ही नहीं पाओगे। और लास्ट में बहुत सी चीज़ें आपको ऑलरेडी पढ़नी होती हैं। लक्ष्मीकांत आपको रिवाइज़ करना होता है, स्पेक्ट्रम रिवाइज़ करना होता है, पीटी आप पढ़ोगे वो रिवाइज़ करना होगा, इसको आप टाइम दे ही नहीं पाओगे। This is the reason based on my experience कि आप इसको अभी पढ़ लो, बाद के लिए मत छोड़ो। इसको पढ़ते वक्त आप एक चीज़ ध्यान में रखना, आप टाइम बाउंड मैनर में चीज़ों को पढ़ो। मैक्स टू मैक्स आपको सिर्फ चार दिन देना है। एक आध दिन एक्स्ट्रा देना चाहते हो तो आप पाँच दिन दे दो, बट इससे ज़्यादा आप मत देना। दो प्रायोरिटी रखो, पहला जो फोकस एरिया है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसको कंप्लीट करना, और दूसरा ये है कि चार से पाँच दिन मुझे देना है, इससे ज़्यादा मुझे देना ही नहीं है। चार पाँच दिनों में जितना भी टॉपिक आप कंप्लीट कर लोगे वो बोनस ही रहेगा। जैसे ही चार दिन खत्म होता है इसको आप साइड में रखो, जितना पढ़े हो उसी को बाद में रिवाइज करना। Finally few word of caution, basically to summarise everything. Selective study करना है आपको, दुनिया भर की चीज़ें नहीं पढ़नी है। जो मैंने सात आठ टॉपिक बताया है सिर्फ उसको पढ़ के जाना है। The second thing is try not to leave it completely, पूरा छोड़ के मत जाना, बेसिक रीडिंग कर लेना, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उनकी कम से कम ऊपर वाली चीज़ें देख लेना। फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर सूबा परगना वाला क्वेश्चन आया था और बहुत ईजी क्वेश्चन था ये। मुगल पीरियड आप पढ़ते तो आपको स्टार्टिंग के दो चार पेजेस में ही मिल जाता, क्योंकि मुगल पीरियड में लैंड सर्वे जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, तो वो चीज़ आपका वहाँ से नहीं छूटता। And the third point is कि एक्सेसिव क्रैमिंग करने से बचना, एकदम रटने मत बैठ जाना। दो चार बार आप चीज़ों को रिवाइज करोगे, पढ़ोगे तो अपने आप ही चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, क्योंकि फाइनली एग्जाम में जाके आपको रिकलेक्ट नहीं करना है, आपको रिकग्नाइज करना है। आपके पास चार ऑप्शन रहेंगे, उनमें से एक ऑप्शन सही रहेगा, वही आपको सेलेक्ट करना है। एक या दो बार चीज़ें आपके नज़रों के नीचे से निकली रहेंगी, तब आप आराम से वहाँ पे ऑप्शंस को सेलेक्ट कर लोगे, और सेलेक्ट नहीं भी कर पाओगे तब आप एक दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दोगे।
सो आई थिंक जितने भी डायमेंशंस थे मैंने यहाँ पे कवर कर दिया है। इसके बाद भी कोई डाउट है then you can ask. और जो Trends Analysis का pdf था वो आपको मेरे Telegram CHANNEL पे मिल जाएगा।